नमस्कार बच्चों, नमस्कार। आज के इस क्लास में, आज के इस सेशन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम बात करने वाले हैं respiratory system की। respiratory system क्या होता है, इसे हम कहते हैं श्वसन तंत्र, यानी कि जो हम श्वास ले रहे हैं उसको श्वसन तंत्र कहा जाता है, जिसके जरिए हमारे शरीर में हमें ऊर्जा प्राप्त होती है। तो आज के इस लेक्चर के अंदर, आज की इस क्लास में हम बात करने वाले हैं श्वसन तंत्र की। लेकिन रुकिए, मैं आपको एक बात और बता देना चाहता हूं, ये क्लास टेंथ का चैप्टर बेशक है, लेकिन हम जो आपको नॉलेज देने वाले हैं वो क्लास टेंथ से बेस्ट नहीं रहने वाली है। इसमें हायर नॉलेज आपको मिलने वाली है। इन फ्यूचर में आपके ज्यादा हायर भी नहीं, लेकिन ऐसे अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या काफी आप यूपीएससी इन जैसे एग्जाम्स में इस रिलेटेड क्वेश्चंस आते रहते हैं, तो आपको ये इंफॉर्मेशन कंप्लीटली जरूर देखनी चाहिए। तो चलिए बच्चों, आज की इस क्लास को शुरू कर लेते हैं। आज हम respiratory system की बात करेंगे। तो यहां पर हमारे सामने respiratory system आता है, लेकिन एक बात मैं आपको बताने वाला हूं, इस अभिक्रिया को ऑक्सीकरण अभिक्रिया कहा जाता है, क्योंकि हम नाक के जरिए श्वास लेना और छोड़ना, ऑक्सीजन का आदान प्रदान करते हैं, लेकिन प्रॉपर हम ऑक्सीजन ही नहीं, इसके जरिए कुछ और गैसों का भी आदान प्रदान करते हैं। तो इस अभिक्रिया को ऑक्सीजन अभिक्रिया कहा जाता है। और साथ ही हम बात करें, इसके जरिए हमारे शरीर में ऊर्जा एंड उष्मा की प्राप्ति होती है। और दोस्तों ये एक अपचयी अभिक्रिया है। अपचयी अभिक्रिया क्या होती है, जिसे कैटाबॉलिक कहा जाता है। कैटाबॉलिक अपचयी अभिक्रिया यानी किसी भी अभिक्रिया में किसी चीज को तोड़ना वो कैटाबॉलिक होता है, और किसी भी चीज को किसी भी चीज को जोड़ना वो एनाबॉलिक होता है। तो कैटाबॉलिक और एनाबॉलिक की इंफॉर्मेशन आपको मिल गई है। साथ ही अब हम बात करते हैं श्वसन के अंग कौन-कौन से होते हैं, क्योंकि ह्यूमंस के अंदर लंग्स के जरिए, फेफड़ों के जरिए हम सांस लेते हैं, वहीं कीट के जरिए हम श्वास नली के जरिए सांस लेते हैं। कीटाणुओं में जो श्वास की नली होती है, जैसे हमारे यहां पर ये विंड पाइप हमने यहां पर देखने को मिलता है, तो इस विंड पाइप के जरिए हम यहां पर श्वास लेते हैं। वहीं जलीय जीव जो कि गलफड़ के जरिए या गिल्स के जरिए सांस लेते हैं। वहीं अगर हम बात करें कि, अ, मेंढक किस तरह से सांस लेता है, मेंढक जब बचपन में होता है, यानी मेंढक जब पैदा होता है, जिसे टेडापोल कहा जाता है, जो कि एक, अ, गलफड़ यानी मछली की तरह सांस लेता है। और वहीं अगर हम बात करें मेंढक की, तो मेंढक जब जल के मतलब जमीन के अंदर होता है तो एक निष्क्रिय अभिक्रिया होती है, इसमें वो श्वास लेता है अपनी त्वचा के जरिए, और वहीं जब जमीन के ऊपर होता है तो वो फेफड़ों के जरिए सांस लेता है। तो ये श्वसन की अभिक्रिया होती है। साथ ही अब हम बात करने वाले हैं कि श्वसन अभिक्रिया क्या होती है, यानी श्वास का आदान, किसी भी चीज में श्वास का जब हम आदान प्रदान करते हैं तो वह श्वसन अभिक्रिया कहलाती है, जिसको ब्रीदिंग एक्सरसाइज भी यानी ब्रीदिंग भी बोला जाता है। इसमें क्या होता है, किसी भी जब हम श्वास को अंदर ले रहे हैं तो इसको क्या कहा जाता है बच्चों, इसको कहा जाता है इंस्पायरेशन। और जब हम श्वास को छोड़ते हैं यानी ये इंस्पायरेशन, छोड़ने को एक्सपायरेशन कहा जाता है। श्वास को लेना इंस्पायरेशन, श्वास को छोड़ना एक्सपायरेशन कहा जाता है। वहीं अगर हम बात करें इस श्वसन अभिक्रिया के अंदर, यहां पर जो वायुमंडल में 90 पर यानी या नाइट्रोजन गैस होती है 78% वो हम लेते हैं, ऑक्सीजन 21% लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड 0.03% हम अंदर की ओर लेते हैं। वहीं जब छोड़ने का समय आता है, जब श्वास को हम छोड़ते हैं तो उस समय क्या होता है, अगर उस समय की हम बात करें तो यहां पर हम नाइट्रोजन को तो हम लेते हैं बच्चों, या नाइट्रोजन को तो छोड़ा जाता है, 78% नाइट्रोजन छोड़ी जाती है, लेकिन वहीं अगर हम बात करें ऑक्सीजन की तो ऑक्सीजन फिर हम 17% ऑक्सीजन को यहां पर छोड़ते हैं। उसी के साथ अगर हम बात करें CO2 को, कार्बन डाइऑक्साइड को, तो 4.6% यहां पर हम इस चीज को छोड़ते हैं। इसको सही अगर वे में मैं आपको एक जगह लिखकर मैं आपको समझाता हूं कि किस टाइप से हम इस चीज को करते हैं। तो यहां पर फिलहाल मैं हम इस एरिया में इस चीज को लेते हैं और यहां पर करते हैं कि यहां ये नाइट्रोजन गैस को 78% ऑक्सीजन गैस को यहां पर जब हम ले रहे हैं, लेते समय तो हम 21% लेते हैं, लेकिन छोड़ते समय हम 70% छोड़ते हैं। वहीं CO2 gas को हम यहां पर लेते हैं 0.03%, लेकिन जब इसको छोड़ने का समय आता है, एक्सपायरेशन का समय होता है, जिसमें हम 4.6% यहां पर छोड़ते हैं। तो ये है, हम गैस से कौन-कौन से ले रहे हैं, नाइट्रोजन गैस, ऑक्सीजन गैस और उसी के साथ ही CO2 उसको हम ले रहे हैं, लेकिन छोड़ते समय CO2 की थोड़ी मात्रा ज्यादा होती है। वहीं अगर हम बात करें बच्चों, यहां पर ये हमारा जो श्वसन तंत्र है इसकी अगर हम बात करते हैं तो बच्चों अब हम बात करते हैं श्वसन मार्ग क्या होता है। जिस मार्ग के जरिए हम ऑक्सीजन को या वायु को लेते हैं उस मार्ग को श्वसन मार्ग कहा जाता है। श्वसन मार्ग के अंदर क्या-क्या पार्टिकल्स आते हैं, सबसे पहले तो हमारा आता है नासा द्वार। यहां से नासा छिद्र या नासा द्वार, जहां से हम ऑक्सीजन को ले रहे हैं, जहां से हम वायु को ले रहे हैं, ये नासा द्वार होता है दोनों तरफ। और नासा द्वार के अंदर क्या पाए जाते हैं, छोटे-छोटे यहां पर बाल पाए जाते हैं, जो कि क्या होता है, डस्ट पार्टिकल्स जितने भी हमारे नाक के जरिए आते हैं उन डस्ट पार्टिकल्स को रोकने का ये काम करते हैं। लेकिन जब डस्ट पार्टिकल यहां पर नहीं रुक पाते हैं, उसके बाद हमारा यह आता है नासा कपाट। यहां पर नासा कपाट आता है। इस नासा कपाट के अंदर यहां पर एक चिपचिपा पदार्थ पाया जाता है। यह चिपचिपा पदार्थ जिसे म्यूकस कहा जाता है, यहां पर जब हम नाक के अंदर अंगुली डालते हैं तो वो चिपचिपा पदार्थ हमें यहां पर देखने को मिलता है, जिसे म्यूकस कहा जाता है। जब वायु से जो डस्ट पार्टिकल्स, अगर ये नासा में जो छिद्र है, यहाँ पर जो बाल हैं, उनके जरिए अगर वो नहीं रोके जाते हैं डस्ट पार्टिकल्स, तो आगे जाकर यहाँ पर वेस्टेज इकट्ठे हो जाते हैं, फिर नाक के जरिए या उंगली की मदद से उसको हम साफ करते हैं। तो ये होता है क्या, नासा कपाट। और यहां से फिर हमारी जो श्वास आती है वो किस जगह पर आती है, वो आती है हमारी ग्रसनी में।
ग्रसनी एक ऐसा पार्ट होता है जिसके अंदर हम फूड पार्टिकल्स भी लेते हैं और श्वसन के लिए हम हवा भी लेते हैं। इसी के साथ ही फिर हमारा यहां पर ग्रसनी से हमारा यहां पर आ जाता है क्या, श्वसन तंत्र यानी स्वर तंत्र। स्वर तंत्र या लिरिक्स आ जाता है और इस लिरिक्स के बाद में हमारा यहां से जो श्वास है वो जाती है किस श्वास नली में। श्वास नली के अंदर मैं आपको यहां पर बताता हूं, फिलहाल अगर हम मैप इस पे बताएं आपको तो यहां पर हमने नासा द्वार के जरिए यहां से हम लेते हैं श्वास को, इस जगह से हमने श्वास लिया और यहां से ये श्वास गई हमारी कहां पर, ये ग्रसनी में। ग्रसनी के बाद में ये वाला जो एरिया होता है दोस्तों, इस एरिया को बच्चों क्या कहा जाता है, श्वसन नली कहा जाता है। श्वसन नली को अगर इंग्लिश में कहा जाए तो टेरकिया कहा जाता है, लेकिन यहां श्वसन नली के अंदर छोटे-छोटे इस टाइप के यहां पर हड्डी पाई जाती है, छोटी-छोटी। यहां पर अगर हम इसकी एज अ साइज को थोड़ा सा कम करते हैं, यहां पर यहां पर क्या पाई जाती है, छोटी-छोटी सी हड्डियां यहां पर पाई जाती है, जो कि यहां पर क्या होता है, कार्टिलेक्स कहा जाता है। हड्डियों की जो मुलायम हड्डियां होती हैं उनको कार्टिलेक्स कहा जाता है। और ये कार्टिलेक्स क्या होता है, हाइमन कार्टिलेक्स। यहां पर हाइमन कार्टिलेक्स से हमारी जो श्वसन नली होती है, इस नली को कवर किया जाता है। ऐसा इसलिए कहा जाता, ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि अगर श्वसन नली को एज अ कवर नहीं किया जाएगा तो वो एक समय चिपक जाएगी और चिपकने के बाद फिर हम श्वास ले रहे हैं, श्वास ही नहीं आएगी क्योंकि वो चिपक चुकी है। अगर वो जब तक खुली रहेगी तो वहां से हवा आएगी विंड पाइप से, और विंड हवा आ रही है, जा रही है, आ रही है, जा रही है, तो वो एज अ काम करेगी। लेकिन अगर वो चिपक जाएगी तो उसकी वर्किंग कंडीशन काम नहीं कर पाएगी। इसीलिए यहां पर क्या पाई जाती है, यहां पर इन्होंने उपस्थित विलय बताया है, जो कि विलय पाया जाता है। और ये जो हमारे यहां पर पाई जाती है, यहां पर जो ये विलय पाए जाते हैं, यहां पर ये क्या होते हैं, कार्टिलेक्स, हाइमन कार्टिलेक्स, ये हड्डियां हमारी श्वसन नली की यहां पर रक्षा करती है। उसी के साथ फिर जो ये हमारी श्वसन नली है ये दो भागों में यहां पर डिवाइड हो जाती है, जिसको ब्रोनकाई बोला जाता है। यहां पर ये दोनों ही फेफड़ों में डिवाइड होती है, ये श्वसन नली से ब्रोनकाई बोला जाता है। और ब्रोनकाई के अंदर यहां पर ये छोटे-छोटे कुछ हिस्सों में यहां पर डिवाइडेड हो जाती है। यहां पर मैं आपको बताऊं, ये छोटे-छोटे हिस्सों में कुछ इस टाइप से यहां पर डिवाइड हो जाती है। और यहां पर जो डिवाइडेशन हो रहा है इसको ब्रोनकाइलेस कहा जाता है। और ब्रोनकाइलेस के जो अंतिम सिरा होता है उस सिरे को हम किस टाइप से प्रेजेंट करते हैं, यहां पर कुछ इस टाइप से ये ब्रोनकाइलेस का ये सिरा होता है जिसे कुपिका कहा जाता है। यहां फिर इसे क्या कहा जाता है, वायुकोष्ठक। वायुकोष्ठक, इनके अंदर हवा आके स्टोरेज होती है। ये हवा का संकुचन है, यहां पर हवा आती है, इसे कहा जाता है क्या बच्चों, एल्वियोली। एल्वियोली के अंदर हमारी हवा आती है और हवा को यहां पर एल्वियोली में पाया क्या जाता है, एल्वियोली के अंदर पाया जाता है ब्लड। क्या पाया जाता है बच्चों, यहां पर पाया जाता है ब्लड, क्योंकि एल्वियोली के अंदर ब्लड पाया जाता है और ये ब्लड क्या करता है, यहां पर जो हमारे जितनी भी यहां से हमने जो ऑक्सीजन ली है वो ब्लड क्या करता है, उसके अंदर कोशिकाओं में डिवाइड यानी सेल्स में डिवाइड करने का काम करता है। तो बच्चों जो ऑक्सीजन हमने लिए है वो ऑक्सीजन हमारी किसके जरिए चली जाती है, यहाँ पर चली जाती है एल्वियोली में, और एल्वियोली के अंदर पाया जाता है ब्लड। और ये ब्लड क्या करता है, जो यहाँ पर हमें यहाँ पर जो ब्लड देखने को मिलता है, इस ब्लड के अंदर क्या पाया जाता है, क्योंकि जहां पर हमारे फेफड़े हैं इनके अंदर एल्वियोली होता है और इसके अंदर ब्लड पाया जाता है। और ये ब्लड क्या करता है, यहाँ पर हीमोग्लोबिन ग्लोबिन में कन्वर्ट करने का काम करता है, क्योंकि यहाँ से ब्लड को, ब्लड जो ऑक्सीजन हमारे पास आई है उस ऑक्सीजन को भेज देता है कोशिकाओं के जरिए, यहां पर हमारी कोशिकाओं में, और यहां पर कोशिकाओं में हमारा ब्लड भेजा जाता है और ये ब्लड को हमारे शरीर में ऊर्जा मिलती है। यहाँ पर जो ये अभिक्रिया होती है ये हमारी माइटोकॉन्ड्रिया के जरिए होती है, जिसमें कैरिफस एक चक्र चलता है और कैरिफस चक्र चलने के कारण यहाँ पर हमारे ऑक्सीजन को अब ऊर्जा के रूप में तब्दील किया जाता है और उधर से कार्बन डाइऑक्साइड को लिया जाता है और फिर छोड़ दिया जाता है। जब हमारे फेफड़ों के अंदर एल्वियोली में, जब यहां से एल्वियोली ने ऑक्सीजन को लिया और इसको यहां पर लेकर चले गए, लेकिन जब यहां पर छोड़ने आते हैं तो उसी टाइप से रह जाते हैं, फिर वापस ऑक्सीजन को लेते हैं, वापस लेकर चले जाते हैं। तो ये वायु कोष्ठक होते हैं, ये श्वास को लेने और छोड़ने का काम करते हैं, ऑक्सीजन को लेते हैं और उसके बाद में हमारे शरीर के अंदर ग्लूकोज में, हीमोग्लोबिन ग्लूकोज में कन्वर्ट करने का काम करता है और फिर वापस उस चीज को छोड़ने के लिए ये सी ओ टू के रूप में वापस छोड़ते हैं। तो कुछ इस टाइप से हमारे शरीर के अंदर यहां पर ये वर्किंग काम करता है। और यहां पर एक और सिरा हमारे यहां पर देखने को मिलता है जो कि डायाफ्राम होता है। यहां पर ये डायाफ्राम हमें यहां पर देखने को मिलता है जिसे मध्यपट बोला जाता है। यही 70% ये डायाफ्राम ही हमारे शरीर के अंदर ऑक्सीजन को लेने में मदद करता है। जब भी हम श्वास लेते हैं तो ये ऐसा होता है, श्वास को लेने और छोड़ने में यह हमारी हेल्प करता है, क्योंकि ये जब तक अगर पिकअप नहीं करेगा, यहां पर वापस ऑक्सीजन को लेने में और छोड़ने में मदद नहीं करेगा, तो हमारे फेफड़े यहां पर ऑक्सीजन को लेने और छोड़ने में मदद नहीं कर पाते हैं। इसी के साथ कई बार जब गर्भवती स्त्री होती है उस समय उनकी जो पसलियां होती है, इन पसलियों के जरिए ये भी यहां पर फैलने और सिकुड़ने का काम करती है ताकि हमें ऑक्सीजन लेने में मदद मिल सके। तो कुछ इस टाइप से हमारा यहां पर यह वर्किंग रहती है।
आज का जो सेशन था इसके अंदर हमने आपको श्वसन तंत्र के बारे में इंफॉर्मेशन दी है। I hope अगर आपको श्वसन तंत्र की जो इंफॉर्मेशन है पसंद आई हो, अच्छी लगी हो, तो प्लीज वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। एक बात और मैं आपको बता देना चाहता हूं, यहां पर हमारे यहां एक क्या पाया जाता है, यहां पर पाया जाता है इपोग्लोटिक्स। इपोग्लोटिक्स क्या करता है मैं आपको बताऊं अगर एज अ डिफाइन, तो यहां पर यह है हमारा इपोग्लोटिक्स, और यहां पर इपोग्लोटिक्स को यहां ये क्या करता है, ये करता है पार्टीशन का, यानी कि जब हमने पानी पिया तो पानी हमारा किसमें, फूड पार्टिकल्स वाली नली में चला जाएगा, और वहीं जब हम ऑक्सीजन ले रहे हैं तो वो विंड पाइप के जरिए ऑक्सीजन में चली जाएगी। लेकिन कभी कभार हमें लोग वाग यानी अपने फैमिली में पर्सन मना करते हैं कि खाना खाते समय बात नहीं करनी चाहिए। अगर आप खाना खाते समय बातचीत करते रहते हैं तो फिर जो आपको देखिए, और जो हिपोग्लोटिक्स है इसको संकेत कौन देता है, इसको संकेत देता है आपका माइंड। अगर आपका माइंड प्रॉपरली वहां पर वर्क नहीं कर रहा है, वो संकेत नहीं दे रहा, आपका मन कहीं लगा हुआ है, किसी की यादों में आप खोए हुए हो, तो अगर आप यहां पर आपका ये माइंड काम नहीं कर रहा, किसी की यादों में आप खोए हो, यानी कि किसी की याद सताए शराब पी लेना, वैसे ही तो किसी की यादों में जब आप खोए हुए रहते हो तो क्या होता है, आपका इपोग्लोटिक्स, अ, कंप्लीटली वर्क नहीं करता है। और उस स्थिति में क्या होता है, अगर थोड़ा सा भी खुला रह गया और आपका खाना किसमें चला गया बच्चों, अगर आपने जो खाया वो आपके फूड पाइप के जरिए अगर आपके स्टमक के अंदर नहीं जाते हुए वो विंड पाइप के जरिए अगर आपके फेफड़ों में चला जाता है, तो अचानक ही फिर हमारे यहां से जब वो गलत पार्टिकल्स वहां पर आ रहा है तो उस समय हमारे फेफड़े में संकेत देते हैं, बार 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 वो नीचे से धक्का दे रहे हैं ऊपर की ओर। उस टाइप से क्या होता है, हमें हिचकी आती है। हिचकी आवे माने हिचकी आवे, एक राजस्थानी सॉन्ग से वैसे ही हिचकी आने लग जाती है और हम सोचते हैं कि किसी ने हमको याद किया, बट याद नहीं किया जाता है। वो हिचकी कैसे आ रही है, जब हम किसी को याद कर रहे हैं, हमारा खाना हमारे किसके अंदर चला गया, वहां पर फेफड़ों वाले एरिया में, और थोड़ा सा भी अगर अंश वहां चला जाता है तो उसको बार-बार धक्का दे दे के दे दे के बाहर निकाला जाता है, और निकालते समय वो वापस ऊपर वाले एरिया में आ जाता है। और जब तक वो किसके अंदर नहीं जाता, जब तक स्टमक में नहीं जाता, जब तक हम पानी नहीं पीते, बार-बार हिचकी आती रहती है, फिर पानी पीते हुए वो एरिया कहाँ चला जाता है, वापस हमारे स्टमक के अंदर चला जाता है। तो ये एक हिचकी का जो प्रोसेस है कुछ इस टाइप से होता है। तो आज आपने इंफॉर्मेशन ली, आज हमने यहां पर आपको बताया है श्वसन तंत्र के बारे में। I hope ये क्लास 10 से रिलेटेड जो इंफॉर्मेशन थी वो कुछ इस टाइप से थी, यहां पर आप पढ़ सकते हैं। वैसे तो इन सभी के नोट्स अगर आप लेना चाहते हैं तो नोट्स के लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दी हुई है, आप डिस्क्रिप्शन के लिंक को फॉलो करके नोट्स को बाय कर सकते हैं, खरीद सकते हैं। और वैसे भी इन फ्यूचर में अगर आप नोट्स किसी भी टाइप के नोट्स लेते हैं, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ, आप हमारी Big Educators डॉट कॉम की वेबसाइट पर जाइए और वहां से किसी भी तरह के नोट्स को आप बाय कर सकते हैं। I hope अगर आपको यह सेशन अच्छा लगा हो, पसंद आया हो, तो प्लीज वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। वैसे बच्चों मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूं कि इस चीज को मैं आपको उतना समझा नहीं रहा हूं, क्योंकि ये जो भी तरीका है, जो पार्टिकल्स का जो तरीका है, वो मैंने आपको पहले ही यहां पर मैंने आपको बता दिया है।
तो इस चीज को दोबारा मुझे बताने की या दोबारा समझाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर जो ये तरीका बता रखा है कि नासा द्वार होता है, उसके बाद में ग्रसनी होती है, कंठ होता है, श्वास नली होती है, श्वसनी होती है, यहाँ पर ये जितने भी प्रोसेस होते हैं ये सारे ही प्रोसेस मैंने आपको बता दिए। देखिए इसमें नासा द्वार होता है, नासा द्वार के जरिए ये नासा कपाट यहाँ पर पाया जाता है, जिसे म्यूकस नामक एक पदार्थ पाया जाता है, चिपचिपा पदार्थ, जो कि डस्ट को यहाँ पर रोकने में काम आता है। उसके बाद में हमारे मुंह में चला जाता है, जिसमें ग्रसनी होती है। ग्रसनी के बाद में यहाँ से हमारा लिरिक्स के अंदर चला जाता है, यानी स्वर तंत्र में। स्वर तंत्र के बाद में कहाँ पर चला जाती है जो ऑक्सीजन आती है वो विंड पाइप यानी यहाँ पर श्वसन नली के जरिए चली जाती है। और श्वसन नली के बाद में उसको यहाँ पर दो भागों में डिवाइड कर दिया जाता है। जो दो भागों में डिवाइड होती है इसे ब्रोनकाई बोला जाता है। और ब्रोनकाई में भी छोटे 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 पार्टिकल्स में, जैसे अगर ये ब्रोनकाई है, यहाँ पर ये ब्रोनकाई है, तो इस ब्रोनकाई के अंदर छोटे छोटे पार्टिकल्स में यहाँ पर ये निकल जाते हैं और इन छोटे छोटे पार्टिकल्स जब यहाँ पर निकलते हैं ब्रोनकाइलेस बोला जाता है। और इनके बाद में यहाँ पर एक पाया जाता है जिसे वायु कोष्ठक कहा जाता है। यहाँ पर ये हमारी जो ऑक्सीजन होती है वो यहाँ पर एलवीओली के अंदर चली जाती है और एलवीओली में क्या ब्लड पाया जाता है, एलवीओली में ब्लड की मदद से वहां पर हीमोग्लोबिन का काम किया जाता है, यानी कि उसको ग्लूकोज में हमारी जो ऑक्सीजन आई है उस ऑक्सीजन को ग्लूकोज में कन्वर्ट करने का काम किया जाता है। तो कुछ इस टाइप का प्रोसेस होता है। I hope बच्चों आज का जो सेशन है आपको पसंद आया होगा। अगर आज का ये सेशन आपको पसंद आया हो, अच्छा लगा हो, तो प्लीज मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल को एज सब्सक्राइब नहीं करा है तो बच्चों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस, नॉलेजेबल वीडियोस आपको हमारे चैनल पर मिलती रहेगी, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। ये वीडियो को देखने के लिए आप सभी बच्चों का बहुत-बहुत धन्यवाद। Thank you for watching in this video.